पावर स्टार ने हमेशा अपने फैंस का ख्याल रखा है। उन्होंने हमेशा अपने फैंस के लिए वो स्पेशल काम किया है जो कि उन्हें कुछ ज़्यादा ही स्पेशल बनाता है। तो चलिए आज हम आपके सामने ये बताने वाले हैं कि दो BOLLYWOOD Hindi song के बाद भोजपुरी को नेक्स्ट लेवल पर ले जाने के बाद अब पवन सिंह किस चीज़ के लिए कमर कस रहे हैं। जी हाँ, सलीम सुलेमान के साथ पवन सिंह फिर से एक हिंदी सॉन्ग लाने की कोशिश कर रहे हैं। और आपको बता दें, ये जो हिंदी सॉन्ग होगा ये उनके होली सॉन्ग से भी बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव, बहुत ही ज़्यादा महंगा। इसके लिए विदेश की लोकेशन सर्च की जा रही है और तो और बॉलीवुड की एक बहुत ही बड़ी हीरोइन से बात चल रही है इस सॉन्ग के लिए। आजकल तो आपको सभी को पता है कि गानों का ज़माना आ गया है, एक गाने में ही बहुत कुछ कहा जा रहा है, एक गाने के लिए बहुत बड़े सेटअप लगाए जा रहे हैं। फिर वो चाहे पंजाबी इंडस्ट्री हो या हिंदी इंडस्ट्री, सभी गाने के माध्यम से अपने स्टारडम को बताना चाहते हैं। और ऐसे में पवन सिंह, जिनके लिए ये कहा जा रहा है कि अगर भोजपुरी इंडस्ट्री में वो ये सॉन्ग कर लेते हैं तो बॉलीवुड इंडस्ट्री के लिए उनका रास्ता साफ हो जाएगा। वैसे आपको बता दें कि बच्चन पांडे के लिए पवन सिंह एक सॉन्ग करने जा रहे हैं, वो उनका पहला हिंदी सॉन्ग होगा किसी फिल्म के लिए। और अब जो एक गाने की तैयारी होने जा रही है वो तैयारी भोजपुरी इंडस्ट्री के इस बादशाह ने इसलिए करने जा रहे हैं क्योंकि अपने स्टारडम के साथ साथ अपने फैंस की खुशी के लिए। फैंस बहुत दिनों से चाह रहे थे कि पावर स्टार होली के अलावा कोई एक और हिंदी सॉन्ग करे, वो भी बड़े ही लार्ज स्केल पे, तो पवन सिंह इसके लिए तैयार होने जा रहे हैं। जी हाँ, आपको बता दें कि पवन सिंह का जो ये होली सॉन्ग आया था, इस होली सॉन्ग का पूरा बजट पचास लाख रुपए का था। लेकिन जो पावर स्टार का हिंदी सॉन्ग आने वाला है, कहा जा रहा है कि इसका बजट तकरीबन करोड़ों में होगा। जी हाँ, जितने में भोजपुरी की एक फ़िल्म बन जाती है पूरी, उतने में सिर्फ एक गाना होगा। तो आप लोग कयास लगाइए और जल्द ही हो सकता है कि इसका अनाउंसमेंट भी हो जाए। आप कितने एक्साइटेड हैं हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।